जे स्री क्रिष्णा रधे रधे आईए जानते हैं निर्जला एक आदसी 2024 में कव है जाने पूजा का शूम हो महत्वर इवब इस दिन क्या करें क्या ना करें साल भर में कुल 2024 यानि हर महिने में दो एक आदसी का ब्रत किया जाता है पुराडो में इसे शर्व स्रिष्ण माना जाता है इसके प्रताप से धर अर्द काम मोच चारो पुरसाथ की प्राप्ती होती है वैसे तो हर महिने की एक आदसी का महत्व है सबसी अधिक महत्व पूर्मानी जाती है सुहागिनों तपस्वी को निर्जला एक आदसी का बेसबरी से इंतजार रहता है आईए जानते हैं साल 2024 में निर्जला एक आदसी कब है पुजा का महोड और महत्व इस साल निर्जला एक आदसी 18 जुम 2024 मंगलवार को है निर्जला यानि यह ब्रत बिना जल ग्रहर किये किया जाता है इसलिए शभी एक आदसीयों में एब्रत कठिन तब और साधना की समान महत्व रखता है इसे भीमसेनी एक आदसी पांडो एक आदसी के नाम से भी जाना जाता है पंचांक की अंसार जीष्ट माह के शुक्ल पचकी एक आदसी थी 17 जुन 2024 को सुबह 4 बजगर 43 मिनट से शुरू होगी और अगले दिन 18 जुन 2024 को सुबह 6 बजगर 24 मिनट पर इसका समापन होगा विश्टु पूजा का महा उर्थ शुबह 8 बजगर 53 मिनट से दो पहर 2 बजगर 7 मिनट तक है निर्जला एक आदसी व्रत पारन का समय निर्जला एक आदसी व्रत का पारन 19 जुन 2024 को सुबह 5 बजगर 24 मिनट से सुबह 7 बजगर 28 मिनट के बीच किया जाएगा इस दिन दो आदसी समाप्थ होने का समय सुबह 7 बजगर 28 मिनट है निर्जला एक आदसी का महत्व जहां साल भर की अंधी एक आदसी व्रत में आहार सैयम का महत्व है वही निर्जला एक आदसी के दिन आहार के साथ ही जल का सैयम भी जरूरी है पवराडी कथा के अंसार एक बार बहु भोजी भीम सेमनी ब्यास जी से मोच प्राप्ति का उपाई जाना तब ब्यास जी ने उन्हें एक आदसी ब्रत करने को कहा लेकिन भूख बरदास न कर पाने के कारण हर महिने एक आदसी ब्रत करना भीम सेन के लिए मुश्किल था तब ब्यास जी ने उन्हें नेजला एक आदसी ब्रत करने की सलाह दी और कहा कि ए ब्रत शभी 24 एका दस्यों का फल प्रदान करेगा इसके प्रताप से उन्हें स्वर्ग मिला और मोच को प्राप्थ हुए शुहागनों को मिलता है अखंड सौभाग्य जैसे कि निजला नाम से अस्पष्ठ है इस दिन ब्रती को अन्य तो क्या जलग्रहड करना भी वर्जित है जीष्ट की गर्मी में बिना पानी के ब्रत करना बेहद मुश्किर है यही कारण है कि निजला एकादसी सबसे कथिन ब्रत माना जाता है लेकिन इसका फल भी कई गुणा मिलता है जो भी सुहागिन महिला ब्रतरक पूजा करती है उसे अखन सौभागय की प्राप्ती होती है पती की आयू लंबी होती है इस दिन बिधी पुर्व जल कलस का दान करने वालों के सारी पाप धुल जाते है जन्मरर के बंधन से मुक्त हो जाता है निर्जला एकादसी पूजा भी धिन निर्जला एकादसी तिथी के सुर्योदय से अगले दिन द्वादसी तिथी के सुर्योदय तक जल और मोजन ग्रहर नहीं किया जाता है एकादसी के दिन प्रातह का भगवान दिश्रू की बिधी बिधान से पूजा करे इसके बाद ओम नमो भगवते वार्षु दिवाय मंत्र का जाब करें कथा सुने जल से कलस भरें और उसे सफेद वस्त्र से धख कर रखें उस पर चीनी तथा दचिडा रखकर ब्रामहर को दान दें शुहाग ने इस दिन सुहाग शामगरी बाटें अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें कमेंट करें शेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन और पर शेट कर लें ताकि आगे आदे वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें धन्यवाद